Dear students, welcome back. UKPSC JE के PYQs की ये जो सीरीज़ है, आज मैंने इसमें दो सब्जेक्ट एक साथ कवर किए हैं। एक है Pert CPM और दूसरा है Estimating and Costing. पहले Pert CPM कर लेते हैं। Pert CPM के 2013 में दो क्वेश्चंस थे और 22 में एट क्वेश्चंस आए थे इस सब्जेक्ट से। फर्स्ट क्वेश्चन में दिया है कि मिनिमम टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट होती है, उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो टाइम होता है उसको क्या बोलते हैं। तो टाइम जो होता है और कॉस्ट होती है उसके बीच में अगर हम ग्राफ प्लॉट करें तो वो ग्राफ इस तरीके से होता है। जैसे जैसे हम ड्यूरेशन बढ़ाते जाएँगे वैसे वैसे कॉस्ट है वो घटती जाएगी। एक पॉइंट पे आके कॉस्ट है वो कांस्टेंट सी हो जाती है, एसिम्प्टोटिक हो जाती है। और इस डायरेक्शन में जैसे जैसे हम टाइम ड्यूरेशन बढ़ाते हैं कॉस्ट है वो बढ़ती जाती है और इसको क्रैश टाइम बोला जाता है, जिसपे कि कॉस्ट है वो ऑलमोस्ट इनफाइनाइट हो जाती है। तो दो इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गए यहाँ पर, एक है ये ए नॉर्मल टाइम, एक है बी क्रैश टाइम। नॉर्मल टाइम वो टाइम है कि इससे ज़्यादा भी अगर हम ड्यूरेशन बढ़ाएँगे प्रोजेक्ट की तो उसके कारण कोई कॉस्ट सेविंग नहीं होगी, कॉस्ट है वो कांस्टेंट हो गई है। दूसरा होता है क्रैश टाइम। क्रैश टाइम में क्या होता है कि इससे कम टाइम में हम नहीं कर सकते प्रोजेक्ट को ख़त्म, चाहे हम कितने ही रिसोर्सेज लगा दें उसमें। तो मिनिमम टोटल प्रोजेक्ट कॉस्ट होती है नॉर्मल टाइम के लिए, यहाँ पर कॉस्ट मिनिमम है, और मिनिमम टाइम ड्यूरेशन में अगर करना है तो वो पॉइंट बी रिप्रेजेंट करेगा, कॉस्ट है उसमें ज़्यादा आएगी। तो यहाँ पर ए हो जाएगा normal time. Question number second में दिया है कि क्रिटिकल एक्टिविटी है उसमें फ्लोट की वैल्यू कितनी होती है। तो फ्लोट है ये वो टाइम ड्यूरेशन है जिससे हम डिले कर दें अगर किसी एक्टिविटी को, तो प्रोजेक्ट है उसके कंप्लीशन पे कोई इफेक्ट नहीं आएगा। कोई ऐसी एक्टिविटी है जिसको अगर हम जो टाइम ड्यूरेशन है उसमें उसे बढ़ा भी दें तो भी कोई इफेक्ट नहीं आएगा। क्रिटिकल एक्टिविटी वो है जो कि क्रिटिकल पाथ पे लोकेटेड होती हैं और इनके लिए कोई भी रिलैक्स और डिले अलाउड नहीं होता है। और फ्लोट और स्लैक दोनों ही रिलैक्स और डिले जो होता है उसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो क्रिटिकल एक्टिविटी के लिए फ्लोट होता है वो हमेशा जीरो होता है। तो ये हो गया आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्ड में दिया है कि Pert एनालिसिस है वो किस पर बेस्ड है। तो Pert एनालिसिस में तीन टाइम होते हैं, एक ऑप्टिमिस्टिक टाइम होता है, एक पेसिमिस्टिक होता है, एक मोस्ट लाइकली टाइम होता है। ऑप्टिमिस्टिक वो शॉर्टेस्ट टाइम है जिसमें कि आइडियल कंडीशंस में कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन, कोई दिक्कत नहीं आ रही है, आइडियल कंडीशंस में बहुत जल्दी से एक्टिविटी खत्म हो जाएगी, वो ऑप्टिमिस्टिक टाइम है। पेसिमिस्टिक टाइम है मैक्सिमम टाइम ड्यूरेशन कि कितने उसमें अबनॉर्मल सिचुएशंस आए, बट मैक्स टू मैक्स इतने टाइम में तो ये एक्टिविटी हो ही जाएगी, वो पेसिमिस्टिक टाइम होता है। एक होता है मोस्ट लाइकली टाइम जो कि ऑप्टिमिस्टिक और पेसिमिस्टिक के बीच में लाई करता है कि ऑप्टिमिस्टिक जितना भी जल्दी नहीं हो रहा है कि बिल्कुल आइडियल है कंडीशंस, बट पेसिमिस्टिक जितनी वर्स्ट कंडीशंस भी नहीं है।
और Pert में जो हम टाइम एस्टिमेट लेते हैं वो इस तरीके से कैलकुलेट करते हैं। टी ई वहाँ पर हम टाइम एस्टिमेट यूज़ करते हैं और ये आता है T zero plus four T, यहाँ पे ई होगा। Optimistic time four times of most likely time plus pessimistic time divided by six. यहाँ पर हमने टाइम को छः बार ऐड किया है, एक बार यहाँ पे, चार बार यहाँ पे, एक बार यहाँ पे, तो छः बार हो रहा है तो हमने यहाँ से छः से डिवाइड कर दिया इसको। तो ये टाइम हम वहाँ पर यूज़ करते हैं, तो इसमें तीनों ही यूज़ हो रहे हैं, तो फिर आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में दिया है कि किसी एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए जो एस्टिमेटेड टाइम रिक्वायर्ड होता है उसको क्या बोलते हैं, तो उसको ड्यूरेशन ऑफ the activity बोला जाता है। तो यहाँ पर बी हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में दिया है कि यहाँ पर ये जो नेटवर्क दिया गया है इसमें एक्टिविटी फोर फाइव स्टार्ट करने के लिए कौन सी एक्टिविटी फिनिश होनी चाहिए। तो ये एक्टिविटी फोर फाइव है, इसको स्टार्ट होने से पहले इससे पिछले वाली जो एक्टिविटी है टू फोर और थ्री फोर वो एक्टिविटी फिनिश होनी चाहिए। इसी तरीके से अगर टू फोर की बात करें तो टू फोर को स्टार्ट होने के लिए one and one two two वाली जो एक्टिविटी है ये फिनिश होनी चाहिए। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा C, two four and three four both are completed. I E S का पी वाई क्यू I think ये। क्वेश्चन नंबर सिक्स में दिया है कि Pert है उसमें क्रिटिकल पाथ क्या है। तो एक तो Pert है वो इवेंट बेस्ड है, तो Pert में जो क्रिटिकल पाथ होता है वो इनिशियल और एंड इवेंट्स हैं उनको कनेक्ट करते हुए एक ऐसा पाथ होता है जिसमें वो सारी एक्टिविटी आती हैं जिनके लिए स्लैक जीरो है या मिनिमम है, और ये लॉन्गेस्ट पाथ होता है फर्स्ट और एंड इवेंट्स को कनेक्ट करने वाला। इस टाइप के क्वेश्चंस में थोड़ा सा आपको क्वेश्चन को समझने की ज़रूरत रहती है। यहाँ पे लॉन्गेस्ट होगा क्योंकि क्रिटिकल पाथ है वो लॉन्गेस्ट है, ये वो पाथ है जिसमें कि टाइम ड्यूरेशन सबसे ज़्यादा आ रहा है। हम सारे पाथ्स के लिए कैलकुलेट करते हैं, सबसे ज़्यादा जिसमें आता है वो क्रिटिकल पाथ होता है। बट कभी-कभी हम इसको इस तरीके से भी बोलते हैं कि ये शॉर्टेस्ट टाइम ड्यूरेशन है जिसमें कि हम इस प्रोजेक्ट को ख़त्म कर सकते हैं। शॉर्टेस्ट मतलब क्रिटिकल पाथ की डिस्टेंस, अगर क्रिटिकल पाथ आ रहा है 48 डेज, तो नेटवर्क की बात करें तो ये सबसे लंबा वाला पाथ है, लॉन्गेस्ट पाथ है। बट कोई पूछे आपसे कि ये प्रोजेक्ट कितने डेज में ख़त्म हो सकता है, कम से कम शॉर्टेस्ट कितने ड्यूरेशन में ख़त्म कर सकते हो, तो आप क्या बोलोगे, 48 डेज। 50 में भी कर सकते हो आप, 55 में भी कर सकते हो, पर मिनिमम शॉर्टेस्ट जो है वो 48 है, पाथ है वो लॉन्गेस्ट है। तो यहाँ पर आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, is always longest. Question number seventh में दिया है कि कौन सी टेक्निक है जो कि एक्टिविटी ओरिएंटेड है। काफ़ी फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है क्वेश्चन और बिल्कुल बेसिक सा है कि CPM तो हम इस टाइप के प्रोजेक्ट्स में यूज़ करते हैं जो प्रोजेक्ट्स पहले हो चुके हैं, जिनमें भी कि हमें पता है कि एक्टिविटी क्या-क्या होनी है, पूरा प्रोसेस क्या है। दूसरा Pert है, Pert नाम से ही पता चल रहा है कि प्रोबेबिलिस्टिक अप्रोच होगी यहाँ पर, तो इसमें क्या एक्टिविटी हमें पता ही नहीं है।
जैसे कि चंद्रयान का इवेंट था कि चंद्रयान लॉन्च हुआ, ये पता है कि उसको लॉन्च करना है, बट उससे पहले क्या क्या एक्टिविटी होंगी उसमें वो नहीं पता। तो ऐसे में जब एक्टिविटी पता नहीं हो, Pert के केस की अगर बात करें तो इवेंट बेस्ड होता है, ये इवेंट होना है, इसके बाद ये होना है, इसके बाद ये होना है, ये पता है तो Pert करेंगे। अगर एक्टिविटी हमें पता है तो CPM करेंगे। तो यहाँ सी हो जाएगा आंसर, एक्टिविटी की बात हो रही है तो CPM हो जाएगा, एक्टिविटी बेस्ड होता है CPM। Question number eighth है, इसमें पूछा है कि CPM नेटवर्क है क्रिटिकल पाथ में वो क्या है। तो पिछले क्वेश्चन नंबर सिक्स में मैंने एक्सप्लेन किया कि ये पाथ है ये लॉन्गेस्ट होता है, तो यहाँ पर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में दिया है कि क्रिटिकल पाथ पर जो एक्टिविटी आ रही है उनके लिए फ्लोट की, टोटल फ्लोट की वैल्यू क्या होती है। तो क्रिटिकल पाथ पे जो भी एक्टिविटी आती है वो सारी क्रिटिकल एक्टिविटी होती है और क्रिटिकल एक्टिविटीज़ के लिए फ्लोट है उसकी वैल्यू जीरो होती है। तो यहाँ पर सी हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर टेंथ में पूछा है कि बेनिफिट कॉस्ट एनालिसिस जब हम किसी प्रोजेक्ट का करते हैं तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में क्या क्या काउंट करते हैं, ऐड करते हैं। तो बेनिफिट कॉस्ट एनालिसिस बेसिकली किसी भी प्रोजेक्ट हो उसके लिए किया जाता है कि कॉस्ट इसकी इतनी आ रही है, बेनिफिट इसकी ज़्यादा कितना है, तो इसकी वैल्यू वन से ग्रेटर होनी चाहिए। ऑब्वियसली जो हम कॉस्ट लगा रहे हैं उस पर जो पैसा खर्च कर रहे हैं उससे ज़्यादा का तो बेनिफिट हमें मिलना चाहिए, तभी हम वो प्रोजेक्ट करेंगे। अब उसमें जब हम कॉस्ट कैलकुलेट करते हैं तो उसमें दो टाइप की कॉस्ट होती हैं। एक होती है डायरेक्ट कॉस्ट, जैसे लेबर की, कोई मशीनरी हमने हायर की उसकी, अदर जो रिसोर्सेज लग रहे हैं। दूसरी होती है इनडायरेक्ट कॉस्ट, जिसमें general, administrative, overhead, depreciation, insurance, जो मशीनरी आप यूज़ कर रहे हो उसका जो फ्यूल वगैरह जल रहा है वो तो हो गया, उसके अलावा भी वो डेप्रिसिएशन तो हो रहा है ना, उसमें टेन ईयर्स बाद उसको आपको रिप्लेस करना पड़ेगा, तो उसकी लाइफ स्पैन टेन ईयर्स है, तो हर एक साल की कॉस्ट में आप उसका वन टेंथ ऐड करोगे क्योंकि वो भी तो आपकी कॉस्ट है। तो रिकरिंग एक्सपेंडिचर भी होंगे, डेप्रिसिएशन भी होगा, जो इन्वेस्टमेंट आपने किया है वो भी बढ़ रहा है धीरे धीरे इंटरेस्ट के कारण, तो वो भी कॉस्ट में ऐड किया जाएगा। तो डी हो जाएगा यहाँ पर inclusion of all of the above. अब आगे क्वेश्चन है Estimating एंड Costing के। 2013 में फोर क्वेश्चंस आए थे इस सब्जेक्ट से और 22 में थ्री क्वेश्चंस पूछे गए थे। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में दिया है कि कौन सा मेथड है जो कि एस्टिमेट बनाने के काम में आता है। तो आपने अगर Estimating एंड Costing पढ़ा है तो आपको पता होगा कि एक सेंटर लाइन मेथड होता है, दूसरा long wall short wall method होता है। Long wall short wall method को ही यहाँ पर thin wall thick wall method बोला गया है। तो आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, दोनों ही करेक्ट है। और अगर आपने Estimating एंड Costing बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है, नहीं आता है, तो आप आर अग्रवाल में मैंने क्वेश्चंस करवाए हुए हैं उनको रेफर कर सकते हो, वहाँ पर मैंने ये मेथड डिटेल में एक्सप्लेन किए हुए हैं। तो सी हो जाएगा यहाँ पर आंसर।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में दिया है कि डैम्प प्रूफ कोर्स है, इसका मेजरमेंट किस यूनिट में किया जाता है? तो डैम्प प्रूफ कोर्स है, इसको स्क्वायर मीटर में मेजर करते हैं, क्योंकि इसकी थिकनेस तो बहुत मिनिमम सी होती है, तो एरिया है वही हम मेजर करते हैं, फिर एरिया की टर्म में फिर रिप्रेजेंट करते हैं इस वर्क को। अगर कहीं पर थिन वॉल है जैसे कि टेन सेंटीमीटर या हाफ ब्रिक वॉल है तो उसको भी स्क्वायर मीटर में मेजर करते हैं। ब्रिक फ्लैट सोलिंग है उसको भी स्क्वायर मीटर में मेजर किया जाता है, जैसे फ्लोरिंग से पहले आपको कहीं भी सोलिंग करनी है। हनीकॉम्ब ब्रिक वर्क को भी स्क्वायर मीटर में मेजर किया जाता है। तो ये सारा याद रखेंगे आप, यहाँ पर भी हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में दिया है कि कोई टेंडर सबमिट करता है कोई कॉन्ट्रैक्टर, तो उसके साथ एस्टिमेटेड कॉस्ट है उसका एक सर्टेन परसेंटेज है वो डिपॉजिट करता है, इसको क्या बोलते हैं? तो दो टाइप के डिपॉजिट होते हैं यहाँ पर, एक होता है सिक्योरिटी डिपॉजिट, एक होता है अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट। क्वेश्चन में जो पूछा है वो अर्नेस्ट मनी डिपॉजिट की बात हो रही है। ये एक रिफंडेबल रिफंडेबल फी है जो कि जो कॉन्ट्रैक्टर है वो बिड के साथ में सबमिट करता है। ये सेफ्टी के लिए है कि टेंडर ओपनिंग के टाइम लास्ट में वो बैकआउट ना कर जाए। अगर वो ऐसा कुछ करेगा तो उसकी वो टू परसेंट जो अमाउंट है वो रिफंड नहीं होगी। लास्ट में जब किसी को अवार्ड होता है तो बाकी सारे लोग जो भी हैं जिन्होंने अप्लाई किया है, बिड डाली है, उन सबको उनका अमाउंट रिफंड कर दिया जाता है। एक होता है सिक्योरिटी डिपॉजिट। ये क्या है कि टेंडर फ्लोट हो गया, बिड डाल दी कॉन्ट्रैक्टर्स ने, डिसाइड हो गया कि इसको काम करना है। तो जब कॉन्ट्रैक्टर का डिसाइड हो जाता है कि इससे काम करवाना है तो उसके बाद जो एस्टिमेटेड कॉस्ट है प्रोजेक्ट का उसका टेन परसेंट है वो डिपॉजिट करता है जो कॉन्ट्रैक्टर है वो। ये डायरेक्टली मनी हो ज़रूरी नहीं है, bank bank guarantee, national saving certificates, ये सब भी हो सकते हैं। ये इसके लिए है कि है कि कॉन्ट्रैक्टर है वो काम करे प्रॉपर, वो बैकआउट ना कर जाए टेंडर मिलने के बाद भी काम स्टार्ट करके, ऐसा ना हो कि बीच में छोड़ दे या कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करे। तो टू परसेंट तो उसने पहले दे दी है और बची हुई एट परसेंट और दे दी जाती है ऑर्गेनाइजेशन को, तो टेन परसेंट डिपॉजिट हो जाता है ऑर्गेनाइजेशन के पास पे। किसका पैसा है ये? कॉन्ट्रैक्टर का पैसा है। तो यहाँ पर हो जाएगा earnest money. Question number fourth में दिए है कि मोस्ट रिलायबल एस्टिमेट कौन सा होता है। तो एक होता है डिटेल्ड एस्टिमेट, एक होता है प्रिलिमिनरी और अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट। सबसे पहले हम प्रिलिमिनरी और अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट करते हैं, जब ज़्यादा डिटेल हमें नहीं पता है। अप्रोक्सीमेटली कॉस्ट कैलकुलेट कर लेते हैं ताकि उसकी जो भी फाइनेंशियल एस्पेक्ट वगैरह उनको कंसिडर कर लें। इसके तीन मेथड होते हैं, unit rate method, plinth area method, cube estimate. दूसरा होता है डिटेल्ड एस्टिमेट। जब हमारे पास ज़्यादा डिटेल आ गई है, स्पेसिफिकेशंस वगैरह प्रॉपर है प्रोजेक्ट के, तो उस टाइम हर एक जो मटेरियल है उसकी कितनी क्वांटिटी लगेगी, कितना लेबर लगेगा, वो पूरा डिटेल में कैलकुलेट किया जाता है, जिसको टेक्निकल सेक्शंस वगैरह के लिए भी यूज़ करते हैं, तो वो डिटेल्ड एस्टिमेट होता है। तो ऑब्वियसली मोस्ट रिलायबल तो डिटेल्ड एस्टिमेट ही होगा, तो यहाँ पर ए हो जाएगा आंसर।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में दिया है कि long wall short wall method है जो एस्टिमेशन का, उसमें लॉन्ग वॉल की लेंथ है वो कैलकुलेट करने के लिए सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है उसमें क्या ऐड करते हैं। तो ये क्वेश्चन आर अगोर का है, मैंने वहाँ पर डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है डायग्राम बना के, तो आप डिटेल्ड सॉल्यूशन के लिए उसको रेफर कर सकते हो। आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा, half the breadth of the wall on each side. Central line से दोनों साइड ब्रिक की वॉल का जो ब्रेड्थ है उसका हाफ हाफ ऐड करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में पूछा है कि कौन सा आइटम ऑफ वर्क है जो कि प्लिंथ एरिया एस्टिमेशन में इंक्लूडेड नहीं होता। तो कोर्ट यार्ड या अदर ओपन एरियाज जो हैं वो प्लिंथ एरिया में कैलकुलेटेड नहीं होते, तो यहाँ पर डी हो जाएगा कोर्ट यार्ड। बाकी टोटल फ्लोर एरिया है जो रूम्स का, वरांडा, किचन, डब्ल्यूसी, बाथ, ये सब ऐड किया जाता है प्लिंथ एरिया कैलकुलेट करने के लिए। तो ये यहाँ पे Estimating and Pert CPM का सब्जेक्ट खत्म होता है। अब एक सब्जेक्ट यहाँ पर सोम का बच रहा है, उसको हम बाद में करेंगे। उससे पहले मैं फ्लूइड मैकेनिक्स या इरिगेशन के क्वेश्चंस लेके आऊँगी। दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं क्योंकि ये दो में ही सब्जेक्ट है पेपर टू में आपके, जिनका वेटेज है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो बहुत अच्छे से ये सब्जेक्ट कवर करने हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।